हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको स्प्रिंग समर फॉल विंटर स्प्रिंग ये मूवी एक्स्प्लेंग करने वाला हूँ ये टुजाउन थी की मूवी है और इसके आयम डिपरेटिंग एट है ये मूवी गौतम बुद्ध के मैसेज पर डिपेंडन है जैसे इस मूवी के नाम में अलग-अलग वेदर है उसी की दरा लाइफ है इस मैसेज को ये मूवी हमें कहती है इस मैसेज के साथ बहुत सारा अच्छे चीज़े हमें इस मूवी से पता चलती है तो चले शुरू करते है मुवी स्टार्ट होती है स्प्रिंग सीजन में हमें एक लेख दिखीता है और उसके बीच में एक हट बनी होती है यहाँ दो लोग रहते है एक बड़ा मंक और एक छोटा मंक बड़े मंक को हम मास्टर कहेंगे और छोटे मंक को हम मंकी कहेंगे फिर हमें इन दोनों का रूटीन दीता है मांग को मास्टर उठाता है और ये दोनों बोट में बैट कर फिर से पहाडी में जाने के लिए रेडी हो जाते है जब भी इने जड़ी बूटी लगती है तो ये पहाडी में जाते है आज भी वो वहाँ जा रहे होते है मास्टर मंग को कहता है कि वहाँ तुम सावदान रहना यहाँ बहुत सारे साप होते है अब यह छोटा मंग किसी भी जीज की फिकर ना करते हुए इस माउंडन पर आ जाता है जब यह जोड़ी पूटिया वो पिक अप कर रहा होता है तो भी वहाँ एक साव आ जाता है यह उससे देखता है और उससे डरता नहीं उससे हाथ में लेता है और बाजो में फेक देता है चलते-चलते फिर वो एक पहाडी पर आ जाता है वहाँ गौदम बुद्ध के एक बड़ा सा स्टैचू बना हुआ होता है उसके साइड में वो खड़ा हो जाता है और फिर पूरे नेजर को दिखता है उसका जो छोटा सा व्यूपॉइंट है उसे ही एंजॉय करता है इसका जो छोटा सा viewpoint है यही वो दीखता है और scenery को enjoy करता है आप इस point को याद रखी है और movie के last में हम फिर से इसपराएंगे इस छोटे लड़के का अब काम हो गया है तो फिर से वो बेव पर आ जाता है अपने master के साथ अपनी hut तक आ जाता है वो अपने master को कहता है कि आज माने बहुत सारी जड़ी बूटिया लाई है तो बहुत ही खुश होता है अब यह दोनों अपने hut के याँ वेटते हैं और इस जड़ी बूटियो को review करते हैं master कुश बत्ती देखता है और उसे कहता है कि यह poisonous है अगर तुमने इससे खाया होता तो तुम मर जाते है यह चोटा मंग कहता है यह तो same दीखते है मुझे कैसे पता चलेगा वो कहता है कि कुछ चीज़े इस nation में same दीखती है पर यही चीज़े तुमें बचा भी सकती है और मार भी सकती है फिर वो उसे difference बदता है इस पोधों के जो ages होते है उस पर white color का एक age बनाया होता है अब अगले कुछ scenes में हमें बच्चा खेलता हो दिखता है वो ही hangout गरता हो दिखता है पर अब वो बोर हो जाता है उसके बाद वो boat निकलता है और फिर से वो जंगल में जाना चाता है वो माउंटन फर आ जाता है, वो एक चोटा सा लेक होता है, जहां फीश होता है, वो एक डोर लेता है और इस फीश को एक चोटा से पत्तर से बान देता है, यह फीश सफर कर रहा है, यह देखकर उसे मज़ा आता है, इसके बाद वो फ्रॉग लेता है, उसके साथ भी यह करता यह जो भी सब वो कर रहा होता है, यह उसका मास्टर देखता है, मास्टर उसे वहाँ कुछ भी नहीं बोलता, रात में छोटा मंग सुआया होता है, मास्टर फिर चुप चुप उसके पास जाता है, एक बड़ा सा पत्थर उसने लाया होता है, इस पत्थर को इस बच्चे से वो बान देता है, नीख दिन सुभाई बच्चा जब उठता है, उसे चलने में तकलिफ होती है, उसे बहुती दर्द हो रहा होता है, मास्टर बोलता है कि तुमने भी तो उन एनिमेल के साथ यही किया था, उन्हें भी तो दर्द हुआओगा, वो उसे फिर सजा देता है, वो फिर बॉर्ण में जाकर फिश को डूनता है फिश का पत्थर वहाँ से निकलता है पर फिश मर चुका होता है इसके बाद वो फ्रॉक के पास आता है फ्रॉक का पत्थर निकलता है और फ्रॉक जिन्दा होता है उपर जाता है और जब साप को देखता है तो साप मर चुका होता है यह देखकर उसे बहुत ही बुरा लगता है और वो रोने लग जाता है यह एक छोटा बच्चा है और इसकी दिल में यह बात हमेशा से रहेगी इसके मास्टर का जो प्लान था वो सक्सेस्फुल हो गया यह कभे भी अब इस चीज़ को नहीं भूलने वाला अब इस सीजन यही खतम हो जाता है और हमें एक नया सीजन दिखाय गया है यह समर है यह जो छोटा लड़का था अब यह बढ़ा हो चुका है यह फिर से चलते चलते एक पहाड़ी पर आता है और बुद्ध के मूर्ती के पास खड़ा हो जाता है यह मूर्ती अब और एक हाई पॉइंट पर है यहाँ से जब वो व्यू दिखता है तो उसे बहुत सारी चीज़े अब दिखती है दूरसे उसे एक लड़की और उसकी मदर आते होए दिखती है यह लड़की और उसकी मदर इस मास्टर से मिलने आये होई होती है यह जो लड़की होती है इसे एक बिमारी होती है यह हमेशा सफर करती है पर इस बिमारी का इलाज पता नहीं पड़ता इसलिए अब वो मास्टर के पास आये है मास्टर इसका इलाज करेंगे इसके लिए मदर उसे यहाँ लेकर आई है मंग फिर उनके पास जाता है उन्हें ग्रीट करता है उन्हें पोट के यहाँ लेकर आता है जब वो लेक पार कर रहे होते है तब मदर उससे पुछती है क्या मेरी बेटी ठीक होगी वो फिर उसे एक जाड़ के पास लेकर आता है वो कहता है कि ये 300 years पुराना जाड़ है जब तुमारे बैटी आसे जाएगी तो इतने ही healthy हो जाएगी रात में ये लड़की उसके मद़ ये ही सो रहे होते है रात में हमें दिखता है कि ये मंग उस लड़की को देख रहा है इसे उसके ब्रदी attraction हो रहा है जब next जाता है तो ये मदर मास्टर से पुछती है कि क्या ये ठीक हो जाएगी मास्टर कहता है कि इसकी जो soul है वो सफर कर रही है इसकी suffering जब खतम हो जाएगी तो ये भी ठीक हो जाएगी इसकी body फिर से healthy हो जाएगी इस लड़की की मदर गेती है कि प्लीज इसका खयाल रखना और फिर से वो जहां से आई थी वहां लोट जाती है इस लड़की को वही वो छोड़ जाती है थोड़ी दर बाद ये लड़की वरांडे पर बेठे होई होती है फिर वहां वारिश आती है तो ये मंग छाती जिसी कटोरी लेकर उसे cover करता है नेक सिन में जब एक कपड़े चेंच करी होती है तो ये मंग वहां आ जाता है उसे थोड़ा सा गलत लगता है और ये डोर वो बन कर लेता है नेक सिन में हम देखते है एक स्रैचू पर वो लड़की बेठी हुई होती है ये वहां उसके पास आता है और कहता है कि मास्टर इसमें बेठने के लिए अलाउड नहीं करते फिर ये अंदर आ जाती है बहुत दखी चुमूर्थी होती है उसके पास वो आती है और प्रे करने लग जाती है थोड़ी देर बाद प्रे करते हुए वो ही वो सो जाती है मंग फिर अंदर आता है वो जब उसे देखता है तब उसे जादर से cover कर देता है वो उसे देख रहा होता है और उसे feel करने लग जाता है ये लड़की जा जाती है और उसे एक slap मार देती है इसे अब बहुत ही बुरा लग रहा होता है तो ये prayer करने लग जाता है यह लड़की भी उससे हाथ लगा रही होती है तो वहाँ master आ जाता है master जब आता है तो यह लड़की वहाँ से चली जाती है master उससे पुछता है इस वक तुम क्यों प्रे करे हो पर वो प्रे करना continue करता है next दिन जब आता है तब boat में यह mank होता है ये उस लड़की को पूछता है कि क्या तुम मेरे साथ चलोगी फिर ये दोनों माउंडन पर आ जाते है जो पॉंड था यहाँ वो आ जाते है ये लड़की फीश पकड़नी के ट्रायक कर रही होती है पर ये पकड़नी पारी होती मंग उपर से उसको अबजर कर रहा होता है और पॉंड में गिर जाता है उसके लिए फिर फिश पकड़ता है और उससे दे देता है वो फिर से उसे हाथ लगाने की कोशिश करता है पर उसे वो जटक देती है रात में मंग उससे देख रहा होता है पर जब वो आग अपनी खोलती है तो यह साइड चेंज कर लेता है दूसरी साइड पर उस होता है यानि को उससे देखना पाए इसके अगले दिन मास्टर इस लड़की के लिए एक दवा बनाता है यह दवा उसे देखर कहता है कि इससे तुम्हारा माइन क्लियर होगा पॉर्ण में मंग अपनी जो बोट होती है उसे गोलगोल फिरा रहा होता है वहाए लड़की भी होती है वो फिर पानी में गुच जाता है यह लड़की हट के किनारे पर होती है तो वहाँ वो पोज जाता है वो उसे पानी में गिरा देता है वो फिर उसे बोट में बैठा कर फिर से जंगल में लिकर जाता है यह यह दोनों अब इंटिमेंट हो जाते हैं जब वो फेसे घर आ रहे होते हैं तो ये लड़की की पेर दुखने लग जाते हैं ये फिर उसे अपने कंदे पर उठा लेता है अब ये अपने बोज के साथ उसका भी बोज उठा रहा है उसकी responsibility रह रहा है ये ये scene यहां represent करता है जब रात होती है तो इस लड़की के पास हो change कर देता है जिस rules से वो पहले जी रहा था इस rules को अब वो उसके लिए बदल रहा है नेकसे में master hut के बाहर बेटा हुआ होता है इस दोनों को वो मस्ती करते हुए देखता है इसे इसमें objection नहीं होता है वो भी इन दोनों को देखकर खुश होता है अब फिर ये monk और ये लड रहा तो मैं पागल हो जाता हूँ हमें यहाँ एक शू में वो दो फीच डालते हुए दिखते हैं यह romantic gesture उने लगता है पर यह represent करता है कि उनका view कितना चोटा हो चुका है अब वो pond का खयाल नहीं करें लेक का खयाल नहीं करें पर एक शू में वो सिमीत हो चुके है यह ब्ल दोनों को इन boat में पाता है वो इस boat को उसके पास बुलाता है और यह boat sink करने के लिए इसमे एक hole बना देता है यह दोनों डूपने जब लग जाते थे तुबे जग जाते है मंग फिर अपने master से माफ ही मांगता है वो कहता है कि मुझे माफ कर दो मैंने जो भी किया वो गलत क क्या है? Master से कहता है, कि ये Nature है, जो भी होता है, वो अपने आप ही हो जाता है, इसमें तुमआरी कोई भी गल्दी नहीं है, वो फिर लटकी से पूचता है, क्या तुम अब ठीक हो चुकी हो, और कैती ही कि हाँ, अब मैं ठीक हो चुकी हो, तब ये मास्टर अभी इस लड़की को फिर से उसकी मदर किया भेज देने वाला होता है मंग कहता है कि नहीं मैं इसकी मेरा नहीं जी सकता पर मास्टर उसकी मानने नहीं वाला होता मास्टरों से कहता है कि तुम्हारी जो हवस है इससे तुम किसी चीज़ को मास्टर से गहता है कि तुम्हारी जो हवस है इससे तुम किसी चीज़ को अपने वश में करना चाहते हो अगर तुम किसी चीज़ को अपने वश में करना चाहते हो इसका मतलब है तुम उसे मार देना चाहते हो इससे वो इस चीज़ का मर्डर हो ज दिखता है और भी थोड़ा सा बुड़ा हो चुका है अपना जो रूटीन चलता है वैसे हो चलने देता है उसने खाने के लिए गाउ से कुछ चीज़े लाए हुए होती है वह एक पेपर होता है जिसमें देखता है कि एक आदमी ने उसके वाइफ को मार डाला है यह हमारा वह ही मंग है जो यहाँ से भाग कर चला गया था जब गया था तो यह 18-19 साल का था अब वो 30 साल का हो चुका है इसी मंग ने उसके जो वाइफ है यानि कि वो लड़की इसको उने मार दिया है अभी हमें फिर से लेक में आता हो दिखता है वो शोर के पास आता है और यह मंग उ मुझसे यह बात मत करो मास्टर कहता है कि वर्ल्ड जो था तुम्हारे लिए पेंफुल था यह पेंट तुम्हें क्यों हुआ है यह मुझे बताओ फिर वो कहता है कि उस लड़के ने मुझ पर चीट किया था वो एक दूसरे आदमी के साथ भाग गई थी इसलिए उसने उस कैसे कर सकती है उसने मुझे कहा था कि वो उससे प्यार करती है और हमेशा मेरे साथ ही रहेगी मैं उससे फेथफुल था फिर यह मास्टर से कहता है कि मैंने तुम्हें बोला था यह जो वर्ल्ड है चाहां हुमन्स रहते है इसमें हमेशा तुम्हारी पास जो भी जो वो लेकर गया था उसने अब वो फेर से लोटा दी है यह मंग बहुत डिस्टरब हो चुका है उसे क्या करना है समझ में नहीं आ रहा है वो अपने मास्टर से हेल्फ मांगता है जब यह बुद्ध के पास बेठा हुआ होता है तो अपने फेस पर एक कागत लेता है और अपने आपको चोक करना जाता है यह सुसाइड कर रहा होता है जब उसका मास्टर उसकी आवाजे सुन लेता है तो वो अंदर आ जाता है उसे एक काठी से बहुत मारता है उसे वो बचा लेता है पर उसे डोर से बान देता है और लटका भी देता है उसकी गल्दी की उसे सारे अक्षर लिखता है। उनके language के सब alphabets वो वहाँ लिखतेता है। यह monk फिर door से जब free हो जाता है तब जिस knife से अपनी wife को उसने मार दिया था उसी knife से वो अपने बाल काड लेता है। वो फिर जब बाहर आता है तब उसका master हो से कहता है कि मैंने जो भी अप later लिखे है यसे अब तुम knife से carve करोगे। जब तुम यह कर रहे होगे तो तुमारे अंदर का जो भी anger है वो तुम बाहर निकालोगे। जब यह mang यह खतम करेगा तब तक उसके अंदर की जो भी agony है जो भी वो पैन महसूस कर रहा है वो सब खतम हो जाएगा। यह mang फिर देखता है कि वहाँ दो पोलिस ओफिसर आ चुके हैं उन्हें लेने के लिए master जाता है, master फिर उन्हें लेक तक लेकर आता है, mang के पास knife होती है तो वो रेजिस्ट कर रहा होता है, master इंडिरिक्ट्व को कहता है कि मैंने तुमें job दिया है, यह इसे खतम करने दो उसके बाद तुम इसे लेकर जा सकते हो, यह police भी इसके लिए मान जाते हैं, इस काम के लिए पूरी रात लगने वाली होती है, जब यह सब होरा होता है तो डिरिक्ट्व बोर हो जाते है, एक soda can इस लेक में होता है, उसे shoot करने लग जाते है, वो अपना निशाना साथ नही पर जो master है, इस सब चीजों को साफ करता है, और वहाँ paint करने लग जाता है, जो police होते हैं, इनको भी यह काम देता है, पूलिस को इसने बता होता है, कि इसे मन की शान्ती प्राप्त होती है, इन police को भी इसकी जरूरत है, इसलिए उन्हें भी यह काम देता है, यह सब अब य anger खतम हो चुका होता है, अब वो police के साथ जाने के लिए ready हो जाता है, अब last बार इस लेक के नजारे को देखता है, और फिर इन police के साथ वो चला जाता है, थोड़ा वक्त अब गुजर जाता है, यह जो mank है, इसकी vision अब धूननी पढ़ने लग गई है, यह अब old message करने फोइट करता है, यह उनकी वीदियो होती है, जब भी mank को मरना होता है, तो इस paper को उस खुद पर लगाते है, और खुद को मार डालते है, बुद्ध फिलोसी में कहा गया है, कि आत्मा अमर है, तो इसलिए अब वो सिर्फ अपने शरीर को त्याग रहा है, यह हमेशा meditation करते अब यह मर भी रहा है, पर फिर भी इसे pain नहीं हो रहा, जिस boat में वो होता है, इस boat को भी वो डुबा देता है, यह सफो के ढोकर वो अब मर जाता है, इसके पाथ हमें next season दिखाया गया है, यह winter है, जो mank था, जो jail में चला गया था, वो बढ़ा हो चुका है, अब वो अपन के boat में मोती होते है, यह मोती मास्टर के soul को रिप्रेजेंट करते है, इसको फिर एक red cloth में लपेट लेता है, और अपने साथ वो लेकर आता है, वो फिर mountain पर चड़ता है, वहा का जो pond था, वो भी freeze हो चुका है, यह फिर ice से एक godham buddha की मोरती बनाता है, जब भी कोई मर जा जब वो master के drawer वेगरा देखता है, तो वहाँ उसे एक book मिलती है, इस book में सब exercise के आसन वेगरा दी होते है, फिर हमें इन सब exercise को वो practice करता हो दिखता है, उसे भी अपने master जैसा बनना है, यह जो master था, इसके पास अनुकी power थी, उसकी जो board थी, उसे सिर्फ अपने हाथ से वो औरत वहाँ थी है, उसके पास एक बच्चा होता है, उसने अपने face को cover कर लिया होता है, उसके जो हला थे वो गलत है, इसलिए इस बच्चे का खयाल नहीं कर सकती है, उसे अब यहाँ छोड़ देने वाली होती है, इसलिए उसने अपने face को cover किया होता है, उसकी बच्चे से उसकी attachment ना जुने इसलिए भी वो करती है भगवान के पास वो आई हुई होती है और जो कर रहे ही वो गलत है इस shame की वज़े से भी उसने अपना आग face cover के होता है जब रात हो जाती है तब औरत इस बच्चे को छोड़ कर वहाँ से जा रही होती है हमने देखा था मंग ने अपने पानी बिने के लिए एक होल बनाया था इस होल में वो गिर जाती है और वो ही मर जाती है अब हमें देखता है इस season जो था वो change हो रहा है जो पर्फ था वो पिगल रहा है मंग ने अपने master की जो statue बनवाई थी जो red cloth में wrap करकर जो purse रखे थे वो भी अब इस पानी के साथ बेह रहे है जो master की soul है वो free हो चुकी है जब सुभा होती है तो ये बच्चा लेग में crawl कर रहा होता है अपनी mother को ढूंड रहा होता है ये master उसे बचाता है और देखता है कि उस hole में ये औरत मर चुकी है इसने जो shoe पहना होता है ये एक black shoe होता है जहाँ वो मर चुकी होती है वह भी वो बुद्ध की एक statue लगा देता है इसके बाद फिर हम देखते है कि एक बड़ा सा पत्थ है ये mang अपने आपको लगाता है अपने आपको इसने बांदा होता है और एक गौतम बुद्ध की मूर्ती लेता है इस मूर्ती को लेकर पहाड वो चड़ता है बहुत सारी मुस्विपोतों से ये गुजर कर ये पहाड चड़ रहा होता है उसके पेर से खुन मी आने लग जाता है पर फिर भी वो चड़ते ही जाता है ये चड़ते चड़ते एक बड़े से पहाड के आ आ जाता है जब इस पहाड के उपर होता है तो उसका लेक बहुत ही छोटा सा लगता है जिस पत्तर को अपने खुद से वो बांदा होता है वो छोड़ देता है और वहाँ वो रख देता है गोतम बुद्ध की मुलती उस पर प्रस्तापित करता है संसेट होता है तो यहाँ वो प्रे करता है अब यह जो मंग है यह नेचर को अलग परस्पेक्टिव से देख सकता है जब वो छोटा था तो उसकी वीजन बहुत ही कम थी बहुत ही छोटा सा नजारा वो देख सकता था जब वो बढ़ा हो चुका था तो अलग नजारे को देखता था अलग नजरिये से वो इस जग को देखता था अब यह बहुत ही बढ़ा हो चुका है लाइफ में जो भी सब इसने experience किया है जो भी चीज़े इसने देखी है अब इसे अपने experience के अनुसार ये सब छोटी लग रही है उसका knowledge, उसकी समझ सब कुछ बढ़ चुका है अब winter बीच चुका है और spring आ चुका है बहुत सारे साल गुजर चुके है जो चोटा लड़का था वो भी अब थोड़ा सा बड़ा हो चुका है मूवी के first में जो monk की age थी वही इस लड़की की age है इन दोनों की जो भी face है वो भी same है यानि कि monk जो था वो master बन चुका है और जो चोटा लड़का था वो अब monk बन चुका है जो शिक्षा master ने अपने monk को दी थी यही शिक्षा यह monk अब अपने शिश्य को दे रहा है हमें फिर देखता है कि यह जो चोटा लड़का होता है वो pond पर आता है जैसा चोटे monk ने किया था कि fish को एक डोर से बांद दिया था और चोटे से पत्थर से उसे बांदा था उसी तरह से यह लड़का भी अब करने वाला है एक चोटा सा पत्थर लेता है और fish को खिला देता है fish unbalance हो जाता है और उससे मज़ा आता है यही जीज वो frog के साथ और snake के साथ इन दोनों के साथ वो करता है अब फिर से हमें कौतम बुद्ध की मुर्दी दिखाए गई है जो बड़े से mountain बरे है अब यह सीन आदमी के life cycle को represent करता है जो भी चीजे इस चोटे मांगने की थी वही अब उससा शिश्य भी कर रहा है जो भी सब हो रहा था वो फिर से अपने आपको repeat कर रहा है आदमी जो होता है अपने life में बहुत सारी mistake करता है उस mistake से वो सीखता है उसके बाद उसे एक बड़ा perspective मिलता है उस पे experience बढ़ते है इस experience बढ़ने के बाद life को अलग तरीके से वो देखने लग जाता है और फिर इससे अपना peace बना लेता है आदमी ने जो भी अपने experience से सिखा होता है वो छोटे बच्चों को समझाता है अपना knowledge वो share करता है हमारे डीजर हमें कुछ सिखाना चाते है पर हम खुद गल्दिया करते हैं और फिर उससे ही सिखते हैं जो master था उसके पास power थी जो सब हो रहा था उससे रोक सकता था mang जब उसके लड़की के साथ सो रहा था उसके साथ intimate हो रहा था इससे सब कुछ पता था इससे वो रोक सकता था पर उसने उसके mang को ये गल्दिया करने दी जो भी experience थे वो उससे करने दी है अगर mang के master ने उससे रोक लिया था तो जो सीज़े उसने की थी वो करने पाता वो जेल में आई जाता और जेल में वापस आने के बाद master जिस way से जी रहा था जो सही way है इससे वो जी नहीं पाता वो अपने horizon को expand नहीं कर पाता हमने movie के first में देखा था कि master अपने mang को एक शिक्षा दे रहा है इसमें उससे कहरा होता है जो चीज तुमें बचा सकती है उसमें मार भी सकती है जब हमने देखा था कि mang और लड़की इन दोनों में पैर हो चुका था वो दो fish लेते हैं और एक shoe में रखते हैं एक black shoe को ता है यह इन दोनों के love को represent करता है पर यही love उसे बरबाद करकर रख देता है जब वो जेल में जाकर वापस आ जाता है एक और उसके पास आती है और लड़के को उसके पास छोड़कर जा रहे होती है तभी वो मर जाती है जब वो मरती है तभ उसने black shoe पहने होते है जो तरंग रहे होते है एक लड़की ने ही उसे बरबाद कर दिया था पर अब इस औरत ने उसे जीने के लिए एक गोल दी दिया है जो भी उसने सब सिखा है इस चोटे बच्चे को अभूय नॉलेज देगा तो इस तरह से लाइफ के बहुत सारे लेसंस और लाइफ को देखने का एक नया परस्पेक्ट टू ये मूवी हमें देखर जाती है जब ये मूवी चल रहे होती है इस मूवी में जो भी नेचर की सीन आते है इससे आदमी जूट जाता है ये मूवी यूटूब पर देखने के लिए अवलेबल है और अगर आपको वक्त मिले तो आपको ज़रू देखनी चाहिए तो फ्रेंड्स अगर आपको ये मूवी अच्छे लगी होगी तो प्लीस इस वीडियो को लाइक कर देजेगा अगर आपको ऐसे अच्छी मूवी कुछ पसन है तो आप इसकी सजेशन कमेंड में दे सकते हैं मैं बहुत सारी मूवी लेकर आता रहता हूँ अगर आपको ऐसे और वी वीडियो चाहिए होगे तो प्लीस मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देजेगा बेल नोटिफेशन आइकोन भी दबा दीजे यानि कि आपको सब वीडियो मिलती रहे हैं हम फिर से मिलेंगे और एक मूवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खयाल रखिए